बॉस का ऐसा नहीं है कि वो खाली 11-12 में ही आपको गाइड करेंगे जी जी वो आप जिंदकी के किसी भी मोड पे उनसे आप पूछ लो आपको एकदम घर वाली राय देंगे बॉस ने बोला कि छोटे हमें कहीं अटक ना नहीं है इसके बाद मेरा ऑल इंडिया रैंक में 71 आय है और उसे मुहिम में हमारे साथ आज जुड़े हैं 2010 सेशन के CLC के ही इस्टुडेंट फाउंडेशन कोर्स यहां से किया इन्होंने सिकर के ही आप रहने वाले हैं और कई बार क्या होता है कि किसी छणिक सफलता को लेकर कोई बच्चा उदास हो जाता है कि एक पर्टिकुल जी के रूप में किस प्रकार इन्होंने सीडी दर्शीडी चड़ते हुए सफलता की मुकाम को हासिल किया है इन्हीं के इमुक्से सुनेंगे आज यह किस पत्परकारी रहता है यहां देली में तो आइए वारत अलाब करते हैं अक्षे कुमार जी से मेरा नाम अक्षेद एक साल गेट दिया बट मेरा एम था बहुत भी पहले से बोलते थे कि कभी भी छोटे परिणामों में कॉंप्रोमाइज मत करना आख्षे वो उसी टाइम से बोलते थे में जी बिल्कुल तो फिर मैंने गेट दिया बट गेट में मेरा कोल इंडिया में हुआ था सेलेक्शन है लुप मेर को अल्टिमेटली इंडियन इंजिनेरेगेश जाना था पहली बार बहुत कर दिया कुछ जिंदगी कि TurkMod per unseen घर वाली देंग ए लिए अच्छी बात कही है कि आप एक स्टूडेंट के रूप में उनसे जुड़े थे आप जिस भी कोलेज में जाना था आप पहुच गए उसके बाद भी रिष्टे खतम नहीं होते हैं यह रिष्टे जीवन भर बनने वाले रिष्टे होते हैं इसलिए तो आजकल एक आधर्स शि पर सब्सक्राइब निर्मान विबाग में जहां कार्या रहा हूं एक साल ट्रेनिंग हुई मेरी घाजियाबाद में उसके बाद मेरी पोस्टिंग दिल्ली में होगी खिक है उसके बाद अभी मैं प्रोजेक्ट सेंटल इस्टा जो अपने इंडिया गाल सब जानते हैं पर सो वीडियो तो बॉसका वीडियो जुड़े हैं पापा के भी घरेलू रिष्टे भी बॉसके साथ वह सबसे ही जितने भी स्टूडेंट पिता जी मम्मी सबसे मिलते हैं और बहुत होते थे यह सब चलता रहता है यह पार्ट आपकी तियारी का आपको घबराना नहीं है तोटना नहीं है मतलब टेस्ट मेरे भी बहुत खराब हुए थे मेरे को भी बहुत बार लगता था कि पता नहीं कितनी रहें काईगी मैं सब्सक्राइब हो पाऊंगा कई बार लगता था कि प्राइवेट कॉलेज में मिल जाए तो बहुत बड़ी है बट बॉसका एक सीधा कि मेरा गेट 24 घंटे खुलना है अब इनों ने बहुत ही बात कही है इतनी सारी कोचिंग लेने के बाद भी इनको वह पलियाद है आज से दस साल पुराना कि एक डारेक्टर उनसे बेटे से एक बात कहते हैं बेटा घर से तुम दूर हो यह कभी भी मत सोचना कि आप अकेले हो यह डारेक्टर का दर्वाजा हमेशा खुला रहेगा और अक्षी जी सही बात भी है दर्जे के साथ में क्वालिटी वाइज एजुकेशन दे रहा है वह दर्वाजे आज भी उसी प्रकार खुले है और बॉस ऐसा था कि मतलब दिन पर कैबिन में नहीं बैठ सकते तो वह कर दो कोई बात नहीं कोई नहीं करण तो बाहर चले जाओ और मैंने इनके बात के की ऑई कि चाहिए हुए तो इस की कोचिंग में आगा तो मताना आप कोई भी प्रॉब्लम हो कोई भी दिक्कत हो फाइनेंचल आपकी इमोशनल घर से रिलेटिट कोई भी हो और यहां पे तो बॉस का मैंने सिर्फ वीडियो देखा था परसों जो फेस्बुक पे सरका पेज जुड़े वे रहते हैं सारी अपडेट मिलती रहते हैं क्या कर र कौन डाट की बुलाएगा मतलब सिर्फी सारी है ठीक है काम चल रहा है कोचिंग चल रही है वह एक पाइट ऑफ बिजनेश हो गया लेकिन वह मूल नहीं था हूं कि आपको बोल बोल के बुलाएंगे कि आप बैठ हूं में आपको देख रहा हूं कि आप पड़ों आप रात हुआ रहा हुआ रहे हैं तो पहले तो इसमें देखा तो ने बताया कि मैं यहां पर आ रहा हूं यह अपने इंपी साब है इनके बंगले पर फंक्शन है जो पढ़ रहे हैं तो मैंने का मैं भी स्टुडेंट रहा हूं मैं भी जाओंगा पिर सरका सर निकल मैसेज भी किया पापा ने भी मैसेज किया तो फिर मैं बस आ गया बिल्कुल वहां यहां मेरा एक छोटा से सवाल रहेगा आ पर लगे हुए हैं तो आपको कहीं डिस्टिबेंस नहीं हुआ मैं मेरे काम को वर्कलोड को एक साइड करके बहुत से मिलने किस प्रकार जाओंगा सर देखो बात यह होती है कि जब घर पे घरवालों की बात आती है तो टाइम निकली जाता है कैसे मतलब अपने घर पे कोई काम कांड घर डियुक्त अपने चरी कि ग्रोच करते हुए एक अच्वाहमि निर्धारित करते हुए एक अच्छा माइलस टों नई जनरेशन को देते हुए यह जिद्ध कर के बताया है कि आपको शफलता पाने में समय तो जरूर लगे का अगर आप अच्छे मुकाम तक जरूर लगेगा घबराना नहीं है आपको इस नई पीडी के यूवाओं को आप क्या संदेश देना चाहेंगे आगे बढ़ने के लिए मैं संदेश यही देना चाहूंगा कि कभी भी रुके नहीं मतलब ऐसे फलता है आएगी और सफलता उसे ज्यादा आती है सफलता तो एक आपको पता नहीं होता कि आप दरवाजे के कितना नजदी खड़े जब आप करने के सोचते तो बस यह सोच लो कि आप इतना दूर आये हो तो क्यों आये थे जैसे कि कोई 12 का या अपने आये टीजी का एक्जाम दे रहे हैं कुछ हंकों से रह गया तो वह ऐसा सोचता है कि म मैं तो मतलब कुछ हूई नहीं मैं तो पड़ा ही नहीं कि आप इतने दूर आयो तो क्यों किसी परपत से आयोंगा तो आप उसी मोटीवेशन को जैसे मैं भी रहा था इंजिनेरिंग सर्विसेस दिया मेरा पांच अंकों से ही रहा था तो फिर मैंने कुछ नहीं पांच सा निए यह है और दूसरा कि हमेशा मतलब वह जिंदगी का पाट एक गुरू का सबसे इंपोर्टेंट रोल हो तो गुरू मतलब कोई भी हो सकते हैं आपके वह तो बट गुरू का जो रोल है उनसे जो सीख मिलती है वह जो बोलते हैं अगर अपन उनको भी अपनी जिंदगी मे कर लें तो सफलता यही है हम जैसे हम जैसे भाई बंदू को मिलती है तो ऐसा फंटा उसे गबराए नहीं और अगर जो अभी 11 12 पे पढ़ रहे हैं तो बहुत जो बोल रहे हैं बस उनको आप उसको लकीर मान लो कि वह फॉलो करना है बहुत जो बोल रहे हैं आपको कभी डा जो बहुत बहुत ज्यादा बागी बागी कोचिंगों में तो बील्कुल बील्कुल जो बोल रहे हैं जो भी हाल फिलाल में 11 वी बार भी में या आगे भी पढ़ रहे हैं तो आप बॉस जो भी बोलते हैं वो करिए और बिल्कुल तो आपकी इसी बात पर जो आपने संदेश दिया है नई पीडी को अरिवन सराय बच्चन साब की कुछ पंक्तियां हैं मुझे वो याद आगी समुद्र में डुकियां गोता खोर लगाता है जा जाकर खाली हाथ लोट आता है मिलते नहीं हमोती सहज ही समुद्र की गहराई में मुठियां खाली उसकी हर बार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी खायर नहीं होती धन्यवाद जैसी एलसी